अगर आपके बालों में सालों पुराना डेंड्रफ की प्रॉब्लम है, आपने सब कुछ ट्राई कर लिया लेकिन जो डेंड्रफ है जाने का नाम नहीं ले रहा, तो आज के बाद आपके बालों में डेंड्रफ की प्रॉब्लम नहीं होगी। सेकंड ये है, जब आप अपना कॉम्ब करते हो यानी कि कंघी करते हो, उस समय पे आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है, तो आपका हेयर फॉल नहीं होगा, आपका हेयर फॉल कंट्रोल रहेगा, ठीक है। थर्ड ये है कि जब आप बाथरूम में जाते हो यानी कि अपना हेयर वॉश करते हो, उस समय पे भी काफ़ी मात्रा में आपके बाल टूटते हैं और वो सारे बाल आपके बाथरूम में इकट्ठे हो जाते हैं, तो आज के बाद ये प्रॉब्लम आपके साथ में नहीं होगी। आज जो hairpack मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ, इसे लगाने के बाद आपको कोई भी महंगा हेयर ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही सिंपल सा है, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। जब आप इसे अपने बालों में लगाओगे, आपके बालों की जितनी भी समस्याएं इनसे भी छुटकारा मिलेगा। इसके साथ में आपके बालों की ग्रोथ होगी, लंबाई बढ़ेगी, काले घने और मजबूत होंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक hairpack तैयार करना है। hairpack तैयार करने के लिए मैंने एक चम्मच भर के लिया है Liquorice Powder. जो मैंने यहाँ पे Liquorice Powder लिया है, इसकी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर लीजिए। और ये जो Liquorice Powder है, ये है एल्प्स गुडनेस का। ये स्किन डिस्कलरेशन को लाइट करने में हेल्प करता है और इसके अंदर है एंटीऑक्सीडेंट जो कि स्कैल्प को हाइड्रेट करता है। ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल और प्योर है, इसके अंदर कोई भी केमिकल नहीं है, यानी कि ये केमिकल फ्री है। सेकंड मैंने इसके अंदर लिया है Amla Powder. जो मैंने Amla Powder लिया है ये भी एल्प्स गुडनेस का है और आंवला का नाम सबसे पहले आता है आपके बालों को काला, घना, मजबूत और लंबा करने के लिए। इसके अंदर विटामिन सी काफ़ी अच्छी मात्रा में है और स्किन को ब्राइट करने में भी ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। अगर आपको बहुत ज़्यादा डेंड्रफ की प्रॉब्लम है तो उसे कंट्रोल करके उसे रिमूव कर देगा, आपके बालों में डेंड्रफ नहीं होने देगा, ठीक है ना। और इसकी भी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो, दो चम्मच, तीन चम्मच। थर्ड मैंने यहाँ पे लिया है Bhringraj Powder और Bhringraj का नाम भी सबसे पहले आता है। Bhringraj आपके बालों को काला, घना, मजबूत करने में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है अगर आप इसे सही तरीके से यूज़ करते हो तो। जो मैंने यहाँ पे Bhringraj Powder लिया है, इसकी भी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले लीजिए। और Bhringraj Powder के अंदर एंटीऑक्सीडेंट है जो कि hair growth करता है। अगर आपके बालों की ग्रोथ रुकी हुई है तो आपके बालों की ग्रोथ करने में ये आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। अगर आपके बाल काफ़ी ज़्यादा रूखे सूखे हैं तो आपके बालों में बहुत ही गजब की ये चमक लेके आएगा। ये प्री मेच्योर ग्रेजिंग करता है, साथ में हंड्रेड परसेंट ये नेचुरल है, प्योर है, केमिकल फ्री है और हर टाइप के हेयर के लिए सूटेबल है। तो इसकी भी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कर लीजिए, इसके अंदर डाल दीजिए। ये तीनों ही प्रोडक्ट अगर आप लेना चाहते हो तो इन सब का लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप इन्हें बाय कर सकते हो। जो ये तीनों ही चीज़ थी, Liquorice Powder, Amla Powder और Bhringraj Powder, इन तीनों को मिला के अब आपको इसके अंदर डालनी है दही। दही को आप थोड़ा सा फेंट लीजिए, जैसे कि छाछ बनाते हैं उस तरीके से आप दही को बना लीजिए। और दही की मात्रा भी आप अपने हिसाब से इसके अंदर डाल सकते हो। जो आपका पैक है ठीक से बनना चाहिए, आपको इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना।
दही इसके अंदर डाल के और अच्छे से आप इन तीनों चीज़ों को इसके अंदर मिला लीजिए, ठीक है। तो देखिए जो मैंने इसके अंदर दही डाली है ये आपके बालों में एक नेचुरल कंडीशनर का काम करेगी और आपके बालों को स्मूथ बनाएगी, शाइनी बनाएगी, यहाँ तक कि लंबे समय तक आपके बालों को काला बना के रखेगी। तो दही को आप अपने बालों में ज़रूर लगाया करें। दूसरा ये है, अभी समर सीजन है तो इस सीज़न में आपको दही लगाने से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, बल्कि आपको इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे देखने को मिलेंगे। गर्मियों में जो दही होती है आपके सर में एकदम ठंडक करेगी और आपको गर्मी की प्रॉब्लम यानी कि गर्मी का एहसास नहीं होने देगी। पैक मेरा बन चुका है। पैक बनने के बाद अब आपको इसे अपने बालों में लगाना है। बालों में लगाने का सही तरीका क्या है मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले आप अपने बालों में कॉम कर लीजिए अच्छे से, मतलब अपने बालों को सुलझा लीजिए। बालों को सुलझाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सुलझाने के बाद बीच में आप इस तरीके से मांग निकाल लीजिए और अब आपको इसे थोड़ा थोड़ा पैक लेके अपने बालों में, अपने रूट में अच्छे से आपको मसाज देनी है। रूट पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है। जब आपकी जड़ें मजबूत रहेंगी तो आपका हेयर फॉल कम होगा और आपके बालों की लंबाई भी बढ़ेगी, ग्रोथ भी होगी और आपको जो डेंड्रफ की प्रॉब्लम है उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो मैं क्या कर रही हूँ, इसे लेके सबसे पहले तो मैं अपनी जड़ों में पूरे सर में अच्छे से मसाज दूंगी। मसाज देने के बाद जो मेरा पैक है अगर बच जाएगा तो मैं उसे अपनी लेंथ में लगाऊंगी और अगर आपको अपने पूरे बालों में ही लगाना है, जड़ों में भी लगाना है, लेंथ में लगाना है तो मैंने आपको बताया था इन सब की क्वांटिटी आप बढ़ा दीजिए और थोड़ा सा ज़्यादा पैक बनाइए। मैंने ये जो पैक बनाया है ये मैंने अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग बनाया है और अगर आपके बाल मेरे बालों से ज़्यादा लंबे हैं, घने हैं तो इन सब की क्वांटिटी आप बढ़ा दीजिए, कम है तो इन सब की क्वांटिटी थोड़ी सी आप कम रख सकते हो, मतलब अपने हिसाब से ये मैनेज आप कर सकते हो। तो देखिए इस तरीके से आपको लगाना है। जब आप इस पैक को लगाओगे आपको इसे लगाने के बाद कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। जैसे कि होता है ना, हम हीना पाउडर अपने बालों में अप्लाई करते हैं तो हमें कम से कम तीन से चार घंटे के लिए लगा के बैठना होता है। इसे आपको घंटों बैठने की ज़रूरत नहीं है। अगर इसे मतलब आप पैक को बना के और आधे घंटे के लिए अपने बालों में लगाकर छोड़ दीजिए, आधे घंटे में ही आप देखोगे जो आपका hairpack है इसने काफ़ी अच्छे से आपके बालों में काम किया है। और एक ही बार में जब आप एक बार इस पैक को लगा के अपने बालों को धोगे तो आप देखोगे आपके बाल पहले से काफ़ी हद तक शाइनी हो चुके हैं और जो डेंड्रफ की प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे करके आपके बालों से पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी। अगर आपके बालों की ग्रोथ रुकी हुई है तो आपके बालों की ग्रोथ होगी, आपके बालों में चमक आएगी, आपके बालों की लंबाई बढ़ेगी, मजबूत होंगी, यहाँ तक कि लंबे समय तक आपके बाल काले हो जाएंगे और वो टाइम से पहले आपके बाल बिल्कुल भी सफ़ेद नहीं होंगे। ये वाला जो hairpack है आप इसे हफ्ते में दो दिन ज़रूर लगाया करें, इससे आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अपने बालों में आपको काफ़ी ज़्यादा चेंजिंग देखने को मिलेगी और एक महीने के अंदर आपको ये एहसास होने लगेगा कि आपके जो बाल हैं पहले से काफ़ी ज़्यादा लंबे, शाइनी, स्मूथ, सॉफ्ट और डेंड्रफ फ्री हो चुके हैं। तो इस तरीके से इसे लगाएँ और जो आपका पैक बचा हुआ है उसे आप नीचे लेंथ में जितने भी आपके बाल हैं उनमें अच्छे से लगा दीजिए। इस तरीके से लगाने के बाद इसे अच्छे से आप लपेट दीजिए।
कम से कम आधे घंटे के लिए आप इसे छोड़ दीजिए और आधे घंटे में ये हल्का सा ड्राई हो जाएगा। उसके बाद आपको अपना हेयर वॉश करना है। इसके साथ में दोस्तों आपको अपनी अच्छी डाइट पर भी ध्यान देना है, जैसे कि आपको भरपूर मात्रा में पानी पीना है। देखिए हमारे साथ में कोई स्किन प्रॉब्लम होती है, हेयर प्रॉब्लम होती है, तो उसके साथ में हमें ऊपर से तो केयर करनी ही चाहिए, साथ में हमें अपनी डाइट पर भी प्रॉपर ध्यान देना चाहिए, जिससे हमारी जो जड़ है वो इसकी समस्याओं की जो जड़ है वो ख़त्म हो जाए। तो आपको प्रॉपर तरीके से तो पानी पर ध्यान देना चाहिए। कम से कम आपको आठ दस गिलास यानी कि दो लीटर पानी रोज़ाना ज़रूर पीना चाहिए। आधे घंटे के बाद सिंपल पानी से वॉश कर लिया। आप शैम्पू भी कर सकते हो, जो भी शैम्पू आपको पसंद है वो शैम्पू आप कर लीजिए, लेकिन आपको सिंपल यानी कि सादा पानी, नॉर्मल पानी से अपने बालों को धोना है। बाल धोने के बाद आप एक ही बार में देखोगे आपके बालों में बहुत ही गजब की चमक आएगी। आपके बाल काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट और स्मूथ हो जाएंगे, मुलायम हो जाएंगे। जहां आपको ऐसा लगता था कि आपके बाल बहुत ज़्यादा हार्ड हैं, टाइट हैं, तो ये सारी प्रॉब्लम आप, प्रॉब्लम आपकी ख़त्म हो जाएगी। I hope आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई हो। तो जाने से पहले वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अब आपसे मुलाकात होगी कल यानी कि नई वीडियो के साथ, नए व्लॉग के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखना। Bye bye, take care.